JEE Mains 2022 का जो आपका फर्स्ट अटेम्प्ट हुआ उसमें जो आपकी टफेस्ट शिफ्ट थी वो थी 26 June Shift-1। और यहाँ पे अगर हम जो है MATHS Section के लिए स्पेशली मार्क्स वर्सेस PERCENTILE देखें तो आपके 99 PERCENTILE जो है वो 40 मार्क्स के आसपास बन जाते थे, 98 PERCENTILE आपके 32 मार्क्स के आसपास, 97 30, 96 29, 95 25 मार्क्स, 93 PERCENTILE 21 एंड 90 PERCENTILE आप केवल 18 मार्क्स पे जो है बना सकते थे। तो यहाँ पे एक दो नंबर आगे पीछे हो सकते हैं, पर हमें ये चीज समझ में आ रही है कि यहाँ पे अगर हम कम क्वेश्चंस भी अटेम्प्ट करते तो एक बहुत बढ़िया PERCENTILE ला सकते थे। तो यहाँ पे जो है हमें यही चीज समझनी है कि क्या MATHS सही में बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है, क्योंकि काफी स्टूडेंट्स ये जो है हमें ये क्वेरी पूछ रहे थे कि भैया MATHS को कैसे करें, MATHS को कैसे करें। तो सबसे जरूरी तो ये है कि आपको आपके अंदर का डर निकालना होगा। आप क्वेश्चंस को फेस करने से पहले ही अगर डर रहे हैं कि MATHS आपका टफ आएगा तो पेपर में भी आपको दिक्कत आएगी। तो ये वीडियो जो है आपके लिए डेफिनेटली कॉन्फिडेंस बूस्टर साबित होगा, क्योंकि यहाँ पे हम देखेंगे कि क्वेश्चंस का लेवल किस तरीके का था, क्या हम उन्हें स्मार्ट मेथड्स के थ्रू भी सॉल्व कर सकते थे और कैसे कुछ क्वेश्चंस तो डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड थे जो कि आप बहुत इजीली सॉल्व कर सकते थे। तो यहाँ पे जो एक राइट स्ट्रेटजी है वो क्वेश्चंस को सॉल्व करने के बाद हम अच्छे तरीके से डिस्कस करते हैं। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं हम इसी शिफ्ट के अंदर का। तो यहाँ पे क्वेश्चन आपके सामने है। अगर हम यहाँ पे देखें तो पूछा गया है let S be the set of all the natural numbers for which the line x by a plus y by b is equal to 2 is a tangent to the curve x by a raised to power n plus y by b raised to power n equal to 2 at the point a comma b, ठीक है, जहां पे a b is not equal to 0। तो यहाँ पे जो है आपको S set के बारे में बताना है कि क्या वो empty set है या फिर number of elements in S जो है वो 1 है या फिर जो है बाकी ऑप्शंस आपके दिए। तो इस क्वेश्चन में आपको कर्व की इक्वेशन क्या देके रखी है, x by a raised to power n plus y by b raised to power n equal to 2। और n के बारे में जब कुछ बोला नहीं है तो हम कुछ भी वैल्यू उसके ले सकते हैं। तो एक काम करते हैं ना, हम n is equal to 1 ले लेते हैं। ये इक्वेशन क्या हो जाएगी, x by a plus y by b equal to 2, यानी किसकी इक्वेशन हो गई, स्ट्रेट लाइन की। और स्ट्रेट लाइन के लिए अगर मैं टेंजेंट की बात करूं तो वो जो है खुद स्ट्रेट लाइन ही हो जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पे मतलब कि इस कर्व के लिए ये वाली टेंजेंट हो रही है जब हम n is equal to 1 put कर रहे हैं। इसका मतलब जो है हमारा सेट वो एम्प्टी तो नहीं हो सकता, तो ऑप्शन ए हमने कैंसिल कर दिया। अब यहाँ पे दूसरा ऑप्शन देके रखा है कि number of elements in set S is equal to 1। अब यहाँ पे हमारा एक एलिमेंट तो आ गया n is equal to 1, हो सकता है इससे ज्यादा आए, ठीक है, या फिर नहीं भी आए, तो इस ऑप्शन को अभी जो है हम कैंसिल नहीं करेंगे। सी ऑप्शन आपके देखा रखा है s is equal to 2 के, जहां पे k belongs to all natural numbers, यानी कि वो बोल रहा है 2, 4, 6 इस तरीके से। बट यहाँ पे हमने देखा कि n जो है वो हमारा 1 भी हो सकता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो है 1 इस वाले सेट के अंदर नहीं आ रहा है, तो ये भी हमारा सिंपली कैंसिल हो गया। लास्ट वाला बोला है s is equal to all the natural numbers, तो ये तो उसमें अभी कवर हो रहा है। तो दो ऑप्शंस हमारे पास रह गए। तो कितने आसानी से हमने इस क्वेश्चन को जो है दो ऑप्शन तक ले आए। अब एक और चीज करते हैं, हम n is equal to 2 put कर देते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, x by a square plus y by b whole square equal to two. इसे हम थोड़ा सा स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लेते हैं, तो एक्स स्क्वायर डिवाइडेड बाय और टू को भी इधर ले आए तो ये हो गया रूट टू ए का whole square plus y square upon root two b का whole square is equal to one. क्या दिख रहा है ये? ये तो एलिप्स की इक्वेशन है। तो इसकी अगर मैं टेंजेंट की बात करूं एलिप्स के लिए तो हम जो है सिंपली इसका अगर पॉइंट फॉर्म लिखे तो ये क्या हो जाएगा x x one upon root two a का square plus y y one upon root two b का स्क्वायर इक्वल टू वन। और पॉइंट फॉर्म में यहाँ पे पॉइंट क्या देके रखा है आपको ए कॉमा बी, तो सिंपली इसके अंदर पुट कर दो तो ये हो जाएगा हमारा x अपॉन यहाँ पे हो गया टू ए प्लस ये हो जाएगा y upon two b equal to one. जब हमने एक्स वन की जगह a डाला और वाई वन की जगह b डाला तो इसको जमा ले तो ये हो गया x by a plus y by b equal to one. यानी ये वाले कर्व के लिए जब हम n is equal to two डाल रहे हैं तब भी टेंजेंट की इक्वेशन हमारी यही रह रही है, तो इससे हमें सॉरी यहाँ पे जो इक्वल टू टू आएगा, तो यानी कि जो है हमारी टेंजेंट की इक्वेशन यही रह रही है। तो इसका मतलब ये हो गया कि नंबर ऑफ एलिमेंट्स एक से तो ज्यादा है, n is equal to one भी मिल रहा है, n is equal to two भी मिल रहा है, तो ये वाला भी ऑप्शन हमारा कैंसिल, तो सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी। तो यहाँ पे हमने सब्स्टिट्यूशन का भी हेल्प किया और थोड़ा ऑप्शन एलिमिनेशन के यूज करके जो है फाइनल आंसर तक पहुंच गए। तो कभी-कभी यार हमें जो है स्मार्टनेस दिखानी रहती है क्वेश्चंस में, कन्वेंशनल अप्रोच से जाएंगे तो हो सकता है थोड़ा टाइम ज्यादा लग जाए या क्लिक नहीं करता है, बट स्मार्टनेस हमेशा काम आती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे जो है ये आपका सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस वाला है, इसके लिए मैं कई बार जो है आपको बता चुका हूँ कि इस टाइप के क्वेश्चंस को आपको क्या करना चाहिए। जब आपके तीन वेरिएबल्स दिए तो हम इसे दो वेरिएबल्स में ले आते हैं, उसके बाद जो है क्वेश्चन बहुत ईजी हो जाता है हमारे लिए। तो यही चीज हम इसमें करेंगे। अगर मैं इसको इक्वेशन नंबर वन बोल दूं, इसको मैं इक्वेशन नंबर टू बोल दूं और इसको इक्वेशन नंबर थ्री बोल दूं। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, आपकी जो थर्ड इक्वेशन है उसको इंटू टू कर देते हैं, तो ये हो जाएगा four x plus two y plus two a z is equal to minus two. और आपकी जो फर्स्ट इक्वेशन है उसको एज इट इज लिख लेते हैं, three x minus two y plus z is equal to b. अब दोनों को सिंपली जो है हम ऐड कर देते हैं तो ये हो जाएगा हमारा सेवन एक्स, ये वाले टर्म्स कैंसिल, और यहाँ पे हो गया plus two a plus one z is equal to यहाँ पे हो गया माइनस टू प्लस बी। तो ये वाला जो मेथड है ना, इसमें आपको वो डिटर्मिनेंट वाले मेथड से जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी और आपका काफी ज्यादा यहाँ पे टाइम सेव हो सकता है। अब इसके आगे क्या करना रहेगा आपको, तो यहाँ पे जो है अब हम करते हैं एक काम कि आपकी जो फर्स्ट इक्वेशन है उसको इंटू फोर कर देते हैं, तो ये हो गया twelve x minus eight y plus four z is equal to ये हो गया फोर बी, और जो सेकंड इक्वेशन है उसको एज इट इज लिख लो, तो five x minus eight y plus nine z is equal to three. अब फर्स्ट को जो है सेकंड में से अपन सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, सॉरी सेकंड को जो है अपन फर्स्ट में से सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो ये क्या हो जाएगा हमारा सेवन एक्स, और ये वाले टर्म्स कैंसिल हो गए, ये हो गया माइनस फाइव जेड, और यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा फोर बी माइनस थ्री। इस तरीके से आ गया आपका।
अब एक चीज सोच के देखो, आपको यहाँ पे बोला है कि ये जो है linear equation has no solution. अब यहाँ पे हमारे पास दो ही वेरिएबल बचे, तो दो स्ट्रेट लाइंस की अगर मैं बात करूं, जैसे कि a x plus b y equal to c और आपकी a x plus b y equal to d, ये अगर है तो इनके भाई नो सॉल्यूशन रहेंगे, क्योंकि ये दोनों जो है पैरेलल लाइन हो गई। तो ये कंडीशन हो जाती है हमारी नो सॉल्यूशन की कि आपके जो x और y की कोफिशिएंट है that must be same and c should not be equal to d. तो यही चीज हम यहाँ पे कर देते हैं, टू ए प्लस वन, ठीक है, x के कोफिशिएंट तो सेम है, two a plus one should be equal to minus five, ये कर दो तो ये आपका क्या हो जाएगा, a is equal to यहाँ पे हो गया माइनस थ्री। एक तो चीज मिल गई हमें। और दूसरा अगर हम देखें तो minus two plus b should not be equal to four b minus three, तो यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा थ्री बी और ये हो गया आपका वन, तो b should not be equal to one by three. तो यहाँ पे जो है हमारा सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, a is equal to minus three इस ऑप्शन में दिया है, तो ऑप्शन सी जो है वो हमारा सही आंसर हो जाना चाहिए। चलिए तो फिर हम जो है नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा हमारा, let f x is equal to, और ये आपके सामने जो है फंक्शन देके रखा है x belonging to minus one to one, और ए कॉमा बी जो है बोला है कि उसकी रेंज है, ठीक है, तो फोर ए माइनस बी निकालना है। यार ये जो है आपको फंक्शन एकदम कॉम्प्लेक्स सा लग रहा है, बट एओडी से अगर हम करें तो ये क्वेश्चन जो है बहुत ही सिंपल हो जाएगा। सिंपली आपको क्या करना रहेगा, आप जो है एफ डैश एक्स करो इसे, तो ये हो गया आपका minus two root over of one minus x square, और कॉट इनवर्स एक्स को अगर हम करें डिफ्रेंशिएट तो ये हो गया माइनस फोर डिवाइडेड बाय यहाँ पे हो गया वन प्लस एक्स स्क्वायर, यहाँ पे आपका हो जाएगा माइनस सिक्स एक्स, यहाँ पे हो गया माइनस टू और टेन का डिफ्रेंशिएशन सिंपली जीरो। तो एफ डैश एक्स हमारे सामने आ गया, यहाँ पे माइनस साइन बाहर निकाल लो, ये हो गया two over of root one minus x square plus four of one plus x square, यहाँ पे आ गया आपका प्लस सिक्स एक्स और यहाँ पे आ जाएगा आपका प्लस टू, इस तरीके से आ गया आपका, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हम सिंपली देख सकते हैं कि ये वाला जो फंक्शन है माइनस वन टू वन के बीच में हमेशा ही नेगेटिव रहने वाला है, ठीक है ना। आपको सीधे समझ में आ रहा है कि यहाँ पे नेगेटिव साइन जो है वो बाहर है, और माइनस वन टू वन के इसमें बोले तो ये वाला जो है आपका एकदम पॉजिटिव टर्म है, ये पॉजिटिव टर्म है, ये भला ही माइनस वन से लेकर जीरो के बीच में नेगेटिव देगा, लेकिन उतना बड़ा नहीं रहेगा कि बाकी सब पे जो है ओवरऑल वो नेगेटिव बनाते। तो यहाँ पे हम सिंपली बोल सकते हैं f dash x will be less than zero. इसका मतलब f x is a decreasing function. अगर ये चीज हमें पता चल गई तो भाई आपकी जो बाउंड्री की वैल्यूज रहेगी वही तो आपकी रेंज को फिर डिफाइन करने वाली है, ठीक है ना, और कहीं आपका जो है मैक्सिमम मिनिमम जैसा कोई चीज नहीं आएगी। तो यहाँ पे हम सिंपली बोल सकते हैं कि अगर हम इसके अंदर जो है माइनस वन पुट करें तो ये हमें क्या दे देगा, equal to two cos inverse minus one, तो ये हो गया हमारा टू इंटू पाई प्लस यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका फोर इंटू माइनस वन अगर मैं पुट करूँ तो ये हो जाएगा थ्री पाई बाय फोर और यहाँ पे माइनस वन पुट करूँ तो ये हो जाएगा माइनस थ्री, यहाँ पे माइनस वन पुट करूँ तो ये हो गया प्लस टू और ये हो गया आपका प्लस टेन। तो ओवरऑल वैल्यू क्या आ गई हमारी फाइव पाई और ये हो गया हमारा हम्म, कितना प्लस नाइन। तो f माइनस वन जो है हमारा फाइव पाई प्लस नाइन आया। इसी तरीके से अगर हम एफ वन को कैलकुलेट करें तो यहाँ पे टू कॉस इनवर्स वन क्या हो जाएगा हमारा, ये हो गया two into zero plus four cot inverse one तो ये हो गया four into pi by four. यहाँ पे अगर हम वन पुट करें तो ये हो गया minus three minus two plus ten, तो ओवरऑल हो जाएगा ये प्लस फाइव, यानी कि सही वैल्यू आ गई हमारी पाई प्लस फाइव। तो आपकी जो रेंज हो गई वो क्या हो गई, पाई प्लस फाइव से लेकर फाइव पाई प्लस नाइन। बस ए की जगह फोर ए माइनस बी निकालना है तो ए की जगह हम ये पुट कर देते हैं पाई प्लस फाइव माइनस ये क्या हो जाएगा फाइव पाई प्लस नाइन। तो ओवरऑल वैल्यू आ गई हमारी इलेवन माइनस पाई, यानी कि ऑप्शन बी जो है वो आपका सही आंसर है। तो दिखने में बस ये कॉम्प्लेक्स लग रहा था क्वेश्चन, आप देख रहे हो कितना इजी था इसका सॉल्यूशन, ठीक है। तो एओडी के क्वेश्चंस ऐसे ही होते हैं आपके, ज्यादातर जो है क्वेश्चंस में आपको ये वाला कॉन्सेप्ट लगता है जब आपको डिफरेंशिएट करके उसे देखना रहता है। तो इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग वाले फंक्शन में बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं रहती है, या फिर ऐसे रेंज टाइप के क्वेश्चंस में। चलिए अगला देखते हैं। तो इस क्वेश्चन में जो है आपको लिमिट पूछी गई है। अब यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो आपको लिखा है साइन कॉस इनवर्स एक्स, ठीक है। तो यार हम इसको इनवर्स वाले में रहने क्यों दे, हमने तो ये चीज पढ़ी है ना, इसको जो है हम अगर साइन इनवर्स के टर्म्स में लिख ले तो साइन साइन इनवर्स से जो है आपका डायरेक्ट यहाँ पे एल्जेब्रिक फंक्शन में बन जाएगा। तो यही चीज जो है हम यहाँ पे करते हैं। तो इसको क्या लिख लेते हैं, कॉस इनवर्स एक्स लिखा है तो आप एक ट्राइंगल अगर फॉर्म करो, यहाँ पे हमारा एक्स हो जाएगा, ये हो गया बेस, ये हो गया हमारा हाइपोटेनस वन, और यहाँ पे क्या हो जाएगा root over one minus x square. तो हम जो है इसको लिख सकते हैं कॉस इनवर्स को साइन इनवर्स आपका root over of one minus x square minus x upon one minus tan, यहाँ पे जो है कॉस इनवर्स एक्स लिखा है तो इसको भी टेन इनवर्स के टर्म्स में लिख लेते हैं, तो ये क्या हो जाएगा टेन इनवर्स के टर्म्स में root over of one minus x square divided by x, इस तरीके से लिख लिया। अब इसको जो है सीधा लिख देंगे root over one minus x square minus x upon यहाँ पे क्या हो जाएगा one minus root over of one minus x square divided by x. यहाँ पे अगर मैं एलसीएम लूं तो फाइनल वैल्यू मुझे क्या मिल जाएगी, ये हो जाएगा आपका इक्वल टू माइनस एक्स। बस limit extending to one by root two कर दो तो फाइनल वैल्यू हमें मिल गई minus one by root two. कितना इजी क्वेश्चन था, लिमिट दिखने में खतरनाक लग रहा था बट भाई थोड़ा सा इनवर्स का अगर नॉलेज होता तो ये क्वेश्चन कितना सिंपल हो जाता। तो आप देख रहे हो यार पेपर उतना ज्यादा डिफिकल्ट है नहीं जितना कि हमें लग रहा है, बल्कि हमें क्वेश्चंस जो है इजी वाले पिकअप करने चाहिए थे। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं।
तो इस क्वेश्चन में अगर हम देखें, यहाँ पे आपको देखे रखा है let R be the point three comma seven and let P and Q be two points on the line x plus y equal to five such that PQR is an equilateral triangle, then the area triangle PQR is. अब जब भी यार आपको स्ट्रेट लाइंस और कोनिक्स के जो क्वेश्चंस रहते हैं उसमें हमेशा ध्यान रखिए कि एक रफ फिगर ड्रॉ कर ले, उससे आपको काफी चीजें जो है आसान हो जाती है। तो यहाँ पे अगर हम जो है थ्री कॉमा सेवन रफली बना ले तो थ्री कॉमा सेवन जो है हमारा यहाँ कहीं ऊपर की साइड आ जाएगा, और x plus y equal to five की अगर वो बात कर रहे हैं तो वो हमारा जो है कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे कहीं पे आप जो है कह सकते हैं लाइन। तो ये हो गई हमारी x plus y equal to five. अब उन्होंने बोला है ये है हमारा पॉइंट आर और P and Q भी two points on the line x plus y equal to five कि जिससे कि जो है P Q R equilateral triangle हो जाए। तो हो सकता है कि ये कुछ इस तरीके से जो है हमारा इक्विलेटरल ट्राइंगल हमें देखे, ये दोनों हमारे जो पॉइंट्स हो गए पी एंड क्यू। तो यहाँ पे आपको एरिया बताना है ऑफ ट्राइंगल PQR। अब यार सीधी सी बात सोचो, अगर ये इक्विलेटरल ट्राइंगल है और ये हमारा वर्टेक्स है तो ये जो है ये हमारी हाइट कितनी हो जाएगी, एच जो है वो हो जाता है root three by two A, ठीक है, इक्विलेटरल ट्राइंगल के डायरेक्ट फार्मूला से ये। तो ये हो गया h is equal to root three by two A, और ए यानी कि क्या हो गया, ए हो गया आपका सिंपली साइड के बराबर। तो यहाँ पे जो है अगर हम ये वाले डिस्टेंस को जो है ध्यान से देखें, ये वाला डिस्टेंस क्या हो जाएगा, मतलब स्ट्रेट लाइन का डिस्टेंस फ्रॉम अ पॉइंट, उसके लिए सिंपल सा हमारा जो फॉर्मूला होता है वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका three plus seven minus five upon root over of A square plus B square, तो ये हो गया one square plus one square, ये हो गया हमारा डिस्टेंस, यानी कि जो कि हम एच लेके चल रहे थे। तो इसके आगे बस मॉड लगा दो क्योंकि डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव आएगा। तो ये हो गया ten minus five, five divided by यहाँ पे आ गया हमारा रूट टू, ये वैल्यू जो है आपकी आ गई। अब यहाँ पे जो है आपका ये अगर five by root three root two आ गई तो एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल हमारा क्या होता है, root three by four A square, और फाइव बाई रूट टू जो है that is equal to root three by two A. तो ए की वैल्यू बेसिकली हमें यहाँ से क्या मिल गई, टेन अपॉन रूट सिक्स, ये मिल गई। ये उठा के यहाँ पे डाल दो तो इसकी फाइनल वैल्यू हो जाएगी रूट थ्री बाई फोर और ये हो गया हंड्रेड बाई सिक्स। तो यहाँ पे फोर वन सा ये हो गया twenty five, twenty five divided by six into root three, ये जो है हमारा आ रहा है। अब यहाँ पे इंटू रूट थ्री और इंटू रूट थ्री अगर मैं कर लूँ न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में तो फाइनल वैल्यू जो है वो हमारी आ जाएगी ऑप्शन डी, यानी कि twenty five upon two root three. तो देख रहे हो यार क्वेश्चन बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं था, सिंपल से फॉर्मूले इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया हमें पता रहता है, ठीक है, distance of a point from a straight line वो फॉर्मूला हमें पता रहता है, ठीक है, और ये क्वेश्चन जो है आपसे हो जाता। बस यहाँ पे जो है फिगर अगर हम बना ले तो और चीजें हमारे लिए काफी आसान हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो ये भी जो है हमारा सर्कल्स का है, तो इसके लिए भी फिगर बना लेना चाहिए। यहाँ पे क्वेश्चन में देके रखा है let C be a circle passing through the points A two comma minus one and B three comma four. तो यहाँ पे जो है अगर हम रफ का रफ सा फिगर बनाए तो टू कॉमा माइनस वन हमारा क्या हो जाएगा, ये हो गया आपका टू कॉमा माइनस वन। और थ्री कॉमा फोर की अगर हम बात करें तो थ्री कॉमा फोर हो जाएगा हमारा थ्री यहाँ पे वन टू थ्री फोर, ये हो गया आपका थ्री कॉमा फोर।
और यहाँ पे जो है बोला है line segment A B is not a diameter of C if R is the radius of C and its centre lies on the circle x minus five का whole square plus y minus one का होल स्क्वायर। तो सेंटर क्या हो गया इस वाले दूसरे सर्कल का फाइव कॉमा वन, तो ये हो गया फोर, ये हो गया फाइव, फाइव कॉमा वन, ये रहा सेंटर। अब यहाँ पे जो है ये सेंटर है और थर्टीन बाई टू जो है मतलब root over thirteen by two इसका रेडियस है, तो root over thirteen by two यानी कि root over of six point five, तो ये आप बोल सकते हो कि टू पॉइंट समथिंग कुछ आएगा। तो यहाँ पे अगर हम एक रफ सा डायग्राम बनाएं तो ये कुछ इस तरीके से जो है आपका सर्कल दिखेगा, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पे ये ए बी जो है ये इन्होंने बोला है कि ए बी जो है not a diameter of C, मतलब एक यहाँ पे एक सर्कल सी रहेगा जो कि ए बी के थ्रू पास हो रहा होगा, जिसका जो सेंटर है ना वो इस सर्कल पे लाई करेगा, ये उन्होंने बोला है। तो यहाँ पे आपको जो है ए बी सीधा सीधा बोल दिया है कि वो डायमीटर नहीं है। अब अगर हम ये लाइन देखें आपकी जो कि ए बी दी है, तो ये बेसिकली हमें पता करना पड़ेगा कि ये जो इनर सर्कल है इसके रिलेटिव ये कहाँ पे लाई कर रही है, मतलब ये जस्ट आउटसाइड है, अंदर है, या फिर जस्ट उसको टच करके जा रही है। तो वो हम कैसे चेक कर सकते हैं? इसका रेडियस आपको पता है छोटे वाले सर्कल का, ये क्या हो जाएगा root over of thirteen by two, और ये स्ट्रेट लाइन से इसका जो है डिस्टेंस कितना हो जाएगा पॉइंट का, वो जो है बस हम चेक कर लेते हैं। तो ए बी की इक्वेशन जो है पहले तो फॉर्म कर लो, ये हो गया टू कॉमा माइनस वन और थ्री कॉमा फोर, तो ये आपकी सिंपली इक्वेशन हो जाएगी y plus one upon x minus two is equal to five. तो यहाँ पे जो है आपकी इक्वेशन फॉर्म हो जाएगी five x minus y minus eleven equal to zero. इससे डिस्टेंस देखें अगर फाइव कॉमा वन का, तो ये आ जाएगा आपका simply twenty five minus one minus eleven divide by root over of twenty six. तो ये वैल्यू कितनी आ रही है thirteen divide by root over of twenty six, जो कि हो जाएगा root over of thirteen by two. यानी कि ये रेडियस के जस्ट इक्वल आ रहा है, इसका मतलब ए बी जो लाइन है वो आपकी उसके लिए टेंजेंट हो गई। तो यहाँ पे जो है सिंपली ये आपकी टेंजेंट हो जाएगी। तो यहाँ पे थोड़ा सा फिगर को जो है और अच्छे से हम बना लेते हैं ताकि हमारे लिए चीजें आसान हो जाए, ठीक है, एक रफ सा फिगर। तो ये जो है आपकी ए बी लाइन हो गई सबसे पहले तो यहाँ पे ये सर्कल को इस तरीके से उसकी टेंजेंट है, ठीक है। ये वाला क्या, कौन सा पॉइंट हो गया, ये हो गया फाइव कॉमा वन, यहाँ पे ये डिस्टेंस कितना है root over of thirteen by two, और यहाँ पे यही जो टेंजेंट के ये दोनों पॉइंट्स है इससे एक और सर्कल जा रहा है कुछ इस तरीके से, तो ये थोड़ा बड़ा सर्कल रहेगा इस तरीके से, और इसका जो सेंटर है इस बड़े सर्कल का वो इस छोटे सर्कल पे लाई कर रहा है, और वो कहाँ पे लाई करेगा, वो इस पॉइंट पे लाई करेगा, ठीक है। क्यों ऐसा? क्योंकि ये टेंजेंट है तो ये जस्ट इसके परपेंडिकुलर है, और आपको ये भी पता है कि अगर हम सेंटर से भी कोई परपेंडिकुलर डालेंगे तो that bisects the chord, या फिर ये बोल सकते हैं कि कॉर्ड के थ्रू कोई अगर परपेंडिकुलर हम ड्रॉ करें, ठीक है, तो वो जो है सेंटर से पास होगी। तो डेफिनेटली ये जो है ये पॉइंट यहीं पे मिलना चाहिए हमें। बस अब ये जो है आपका यहाँ पे आपको कैपिटल आर जो है वो कैलकुलेट करना है।
तो ये वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी, इस वाले डिस्टेंस का जस्ट हाफ डिस्टेंस क्या होगा, ये आपका टू कॉमा माइनस वन और थ्री कॉमा फोर दे के रखा है, है ना, ए बी जो पॉइंट्स दे के रखे हैं उसका टोटल डिस्टेंस क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा रूट ओवर ऑफ 26, उसका जस्ट हाफ हो गया root over 26 divided by two. अब यहाँ पे ये वाले डिस्टेंस की अगर हम बात करें तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, root over of thirteen by two into two, ठीक है ना, क्योंकि ये रेडियस है और ये टोटल कितना हो जाएगा डायमीटर। तो सिंपली वैल्यू लिख लेते हैं, R square is equal to half distance का स्क्वायर कितना हो गया 26 डिवाइड बाय 4, और ये वाले का स्क्वायर कितना हो गया, तो ये हो गया 2 into root over of thirteen by two का होल स्क्वायर, यानी कि ये हो गया 4 इंटू थर्टीन बाई टू, तो बेसिकली ये हो गया 26। अब यहाँ पे इसको अगर हम करें तो ये हो गया thirteen by two, thirteen by two plus twenty six, ये हो जाएगा आपका कितना सिक्सटी फाइव अपॉइंट टू। तो ऑप्शन बी जो है आपका सही आंसर है। तो क्वेश्चन इतना ज्यादा बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं था, अगर हमने फिगर ढंग से बनाया होता, थोड़ा सा चीजों को समझते तो कितना इजी था, ठीक है, कुछ भी कॉम्प्लेक्सिटी नहीं थी इस क्वेश्चन के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। तो अब इस क्वेश्चन में पूछा गया sum of the cubes of all the roots of the equation x power four minus three x cube minus two x square plus three x plus one. जब भी इस टाइप के आपके बाई क्वाड्रेटिक वाले रहते हैं ना, इसके अंदर कुछ थोड़ी सी जुगाड़ लगानी रहती है, और इस टाइप के क्वेश्चन हम पहले भी शॉर्ट ट्रिक सीरीज में कर चुके हैं, तब शायद e की पावर x था x की जगह, तब भी करना वही था हमें। तो अब जो है आप यहाँ पे ध्यान से देखो, x की power four minus three x cube minus two x square plus three x plus one equal to zero. ये जो बीच वाला टर्म है ना, इसको ऐसा तोड़ लो कि इस साइड भी एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाए और इस साइड भी जो है हमारी कुछ एक थोड़ी क्वाड्रेटिक इक्वेशन जैसी दिखे। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसे जो है लिख लेते हैं x की power four minus three x cube और इसे लिख लिया minus four x square plus two x square, और यहाँ पे टर्म्स बाकी एज इट इज लिख लिए। तो अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे मैं एक्स स्क्वायर कॉमन ले लूं तो ये हो गया एक्स स्क्वायर माइनस ये वाला हमारा क्या हो जाएगा, ये हो गया आपका थ्री एक्स, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो गया माइनस फोर प्लस यहाँ पे देखे तो ये हो गया two x square plus three x plus one equal to zero. अब इसके जो है सिंपली अगर हम रूट्स लिखे तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ये हो गया आ, आपका एक्स स्क्वायर माइनस इसको लिख सकते हो फोर एक्स प्लस एक्स, इस तरीके से लिख सकते हो। तो ये हो जाएगा आपका x minus four into x plus one, इस तरीके से आप लिख लिया। और ये वाले को अगर हम लिखे तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, टू एक्स प्लस वन। तो यहाँ पे आपका आ जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा two x, two x square plus two x plus x plus one. तो यहाँ पे आपका टू कॉमन हुआ, टू एक्स कॉमन हुआ, ये हो गया x plus one plus one into x plus one. तो ये बेसिकली हो गया two x plus one into x plus one is equal to zero. X plus one बस यहाँ पे कॉमन कर दो, तो ये हो गया आपका x plus one into x square x minus four plus two x plus one.
लगभग पूरा सॉल्व होते हुए हो गया, ठीक है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना, ये कुछ कॉमन निकला, ये वाला हो गया। अब ये अंदर जो है क्यूबिक बन रही है, ठीक है ना, इसको थोड़ा अच्छे से लिख लो। तो ये हो गया x cube minus four x square plus यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा टू एक्स और प्लस यहाँ पे वन, ये आपकी क्या हो गई, एक क्यूबिक हो गई। यहाँ पे पहला रूट तो हमें जो है डायरेक्ट हिट एंड ट्रायल से ही होता है, तो वैसे ही हम निकालते हैं। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो x is equal to one डालूंगा तो ये इक्वल टू जीरो दे रहा है, यानी कि x plus one into x minus one और बाकी की जो है अंदर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आएगी। तो यहाँ पे आपका x cube है तो इधर पे पक्का एक्स स्क्वायर आना चाहिए। फिर आपका यहाँ पे क्या हो गया माइनस एक्स स्क्वायर, बट हमें यहाँ पे अगला टर्म क्या चाहिए माइनस फोर एक्स स्क्वायर, तो हम अगला टर्म लिख लेते हैं यहाँ पे आपका माइनस थ्री एक्स, तो ये माइनस थ्री एक्स स्क्वायर और माइनस एक्स स्क्वायर जो है आपका माइनस फोर एक्स स्क्वायर दे देगा, और यहाँ पे एक एक्स्ट्रा टर्म आ जाएगा प्लस थ्री एक्स, पर हमें यहाँ पे टू एक्स चाहिए तो इसको मैं लिख लेता हूँ माइनस वन, तो ये हमें जो है प्लस टू एक्स दे देगा और लास्ट वाला प्लस वन भी हमें यहाँ से मिल जाएगा। तो ये जो है आपने इक्वेशन को सिंप्लीफाई कर लिया। अब इसके रूट्स क्या हुए, एक माइनस वन हुआ, एक आपका प्लस वन हुआ, ठीक है, तो इनके क्यूब करें तो ये तो आपस में कैंसिल हो गए। बस अब इनके जो रूट्स आ रहे हैं उनका क्यूब करना है, तो बेसिकली हमें alpha cube plus beta cube बताना है, ठीक है ना, इस वाली क्वाड्रेटिक इक्वेशन के लिए जो कि आपके देखे रखिए x square minus three x minus one. तो alpha cube plus beta cube क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका alpha plus beta into alpha square plus beta square minus alpha beta. उसे हम और लिख सकते हैं अल्फा प्लस बीटा का whole square minus three alpha beta. तो अल्फा प्लस बीटा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस बी बाई ए, ये हो गया थ्री इंटू यहाँ पे हो गया हो जाएगा three square nine minus three into alpha beta c by a, तो ये हमारा क्या हो गया plus three, twelve into three क्या आ गया थर्टी सिक्स। फाइनल आंसर जो रहेगा वो आपका रहेगा थर्टी सिक्स। कितना सिंप्लीफाई कर लिया हमने, बस एक छोटी सी जो है जुगाड़ लगानी थी, उसके बाद आपको जो है इस टाइप के क्वेश्चन में दिक्कत नहीं आती है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो ये सब डुएबल क्वेश्चन थे, ना कुछ ज्यादा टफ थे, ना आप कह सकते हो कि बहुत लेंदी थे, ठीक है, बहुत ही सिंपली जो है हमने एक इतने ही स्टेप्स में जो है इन्हें कवर कर लिया। इसके अलावा अगर आप कुछ क्वेश्चंस की बात करें तो यहाँ पे स्टैटिस्टिक्स का भी एक बहुत सिंपल क्वेश्चन था और उस टाइप का हमने ऑलरेडी प्रैक्टिस कर चुके हैं हमारी मोस्ट रिपीटेड कॉन्सेप्ट सीरीज में। तो अगर आपने वो वीडियो को नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन में जो है लिंक मिल जाएगी उस उन वीडियोस की, तो उन्हें जाके तुरंत देख लीजिए। देन यहाँ पे एक फंक्शंस का कंपोजिट फंक्शन वाला था, उसमें सिर्फ आपको पैटर्न को आइडेंटिफाई करना था और वो क्वेश्चन भी मोस्टली आपसे हो जाता, मुश्किल से चार या पांच स्टेप का क्वेश्चन था। फिर थ्री डी में एंगल बिटवीन लाइन का जस्ट फॉर्मूला बेस था, तो फॉर्मूले के अंदर जो है वैल्यूज उठा के डालनी थी। वेक्टर में एक ट्रिपल प्रोडक्ट का था जिसके अंदर स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट और वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट दोनों की प्रॉपर्टी का यूज होना था, वो भी सिंपल था। और वेक्टर के बारे में मैं पहले ही बता चुका हूं कि ट्रिपल प्रोडक्ट जो है वो आपका बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है।
एंड मैट्रिक्स में एक एडजॉइंट वाला क्वेश्चन था जिसमें एडजॉइंट की जो प्रॉपर्टीज है वो आपके लिए उसको आपको यूज करना था। ये भी मैं आपको बता चुका हूँ मैट्रिक्स में एडजॉइंट कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जिन स्टूडेंट्स ने भी यार लगातार चैनल को फॉलो किया होगा उन्हें इस वाले शिफ्ट में ज्यादा दिक्कत नहीं गई होगी। यहाँ पे आपका मतलब देखा गया है कि मार्क्स वर्सेस PERCENTILE में बहुत ज्यादा मतलब यार गिरा है, ठीक है, लेकिन अगर आपने कम स्कोर भी लाया होता तो आपका एक अच्छा PERCENTILE बन जाता और इन सब क्वेश्चन से आप जो है निकाल सकते थे मार्क्स। तो सात क्वेश्चन तो मैंने आपको बताया और पांच में से अगर तीन भी कर लेते आप तो 99 PERCENTILE को छू देते। तो यहाँ पे हम क्या-क्या चीजें जो है सीख सकते हैं। आपको जो है कोई भी मतलब ये चीज मान के चलिए कि सेक्शन में क्वेश्चंस को सीरियल वाइज अटेम्प्ट नहीं करना है, हमें जो है इजी और फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस को ढूंढना है। जैसे कि इस टाइप के इजी क्वेश्चंस मिल गए या फिर जो मैं फॉर्मूला बेस्ड की बात कर रहा हूँ उनको ढूंढना है और उनको अटेम्प्ट करना है। टू डी ज्योमेट्री में ये बात बहुत अच्छे से ध्यान रखिए कि आपको फिगर्स ड्रॉ करने ही चाहिए। देख रहे हो आप क्वेश्चंस कितने ज्यादा आपके लिए सिंप्लीफाई हो जाते हैं। और अगली लास्ट एंड इंपॉर्टेंट चीज कि कभी भी तुक्का और गेस वर्क के लिए मत जाना यार MATHS सेक्शन में, और किसी भी सेक्शन में मत जाना, ठीक है। स्मार्टली सोचो, कुछ स्मार्ट मेथड के थ्रू सोच रहे हो तो वो बहुत बढ़िया है, लेकिन तुक्के के लिए मत जाओ, क्योंकि आप देख रहे हो यार कम क्वेश्चंस भी आपने अटेम्प्ट किए होते और सही अटेम्प्ट किए होते तो आपके एक अच्छे PERCENTILE बन जाते। तो बिल्कुल भी तुक्के और इस चक्करों में ना पड़े। बाकी यार होपफुली यार ये वीडियो आप सभी के लिए बेनिफिशियल रहेगा, ठीक है। तो all the best for the exam, ठीक है। इसी तरीके के और भी हेल्पफुल वीडियोस आपके लगातार JEE MAINS के सेकंड अटेम्प्ट के पहले आते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.